Unacademy.
नमस्कार दोस्तों, बिहार के अंदर पॉलिटिकल टर्मोइल हुआ जिसके बाद नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। ठीक उसी समय पैरेलली बिहार के पड़ोसी राज्य झारखंड के अंदर भी एक नया टर्मोइल देखने को मिल रहा है। इस बार ईडी की तरफ से कई सारी कार्रवाई देखने को मिल रही है, जिसके बाद में Hemant Soren जो कि झारखंड के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने रेजिग्नेशन दिया है। अब दोस्तों समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पर किस तरीके से ये घटनाएं घटी, किस तरीके से घटनाक्रम आगे बढ़ा। हुआ देखो कुछ ऐसा कि 30 जनवरी 2024 को सुबह साढ़े ग्यारह बजे के आसपास ये न्यूज आती है, जहां पर पता लगता है कि Hemant Soren रांची से Delhi आते हैं। जिस प्लेन से आते हैं वो प्लेन Delhi में ही है, पर Hemant Soren और उनके साथी लोगों का फोन लगना बंद हो जाता है। वो कहाँ है क्या है पता नहीं लगता, वो स्विच ऑफ होता है। इसी बीच इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट द्वारा उनके घर पे छापे मारे जाते हैं, जहां पर लगभग 36 लाख रुपए बरामद किए जाते हैं, एक बीएमडब्ल्यू कार बरामद की जाती है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट उसके बाद इन्हें समन करती है। ठीक इसी दिन लगभग ढाई बजे के आसपास Hemant Soren रांची के अंदर फिर आते हैं। 30 जनवरी का दिन था, इस समय पे महात्मा गांधी की डेथ एनिवर्सरी भी होती है, इस कारण से कई सारे प्रोग्राम रहते हैं, उन प्रोग्राम को ये हेल्ड करते हैं। इनसे कई सारे सवाल पूछे जाते हैं, हालांकि ये सारे सवालों के जवाब उस समय पे देते नहीं है। फिर ये एक लेटर लिखते हैं अपनी पार्टी के एक लीडर को, जहां पर ये कहते हैं कि अभी मैं मुख्यमंत्री हूं पर पता नहीं मुझे कल अरेस्ट कर लिया जाएगा, ऐसी कंडीशन में मेरे बाद एक्स वाई जेड व्यक्ति को मुख्यमंत्री बना दिया जाए। मतलब ये ये नहीं कहते कि मैं जेल के अंदर भी मुख्यमंत्री के रूप में कंटिन्यू करूंगा, मेरी जगह किसी और को मुख्यमंत्री बना दिया जाए, और ये एक व्यक्ति का नाम देते हैं। जिसके बाद इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट सच में land scam money laundering case के अंदर Hemant Soren को गिरफ्तार कर लेती है। हालांकि इस केस के अंदर ये अकेले व्यक्ति नहीं जो गिरफ्तार हुए हैं, लगभग 14 और दूसरे लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तो दोस्तों बात ये आती है कि ये केस है क्या, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट क्या है, और तीसरा कि इन्होंने किस व्यक्ति का नाम दिया है, झारखंड का नया मुख्यमंत्री अब कौन होगा, उसे मैं शुभेंद्र चौहान इस सेशन के अंदर डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में एस टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो, मेरे क्लास के अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाएगी। इसके अलावा UPSC सीएससी की तैयारी करना, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है तो Unacademy के टॉप प्लेटफॉर्म पे इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोगों को पढ़ाना है। ऐसी कंडीशन में आप ऑफलाइन जाके इन टीचर से पढ़ सकते हो। दोस्तों एक और बहुत खास बात है, UPSC सीएससी के अंदर अभी तक का सबसे बड़ा सेमिनार होने वाला है तालकटोरा स्टेडियम के अंदर 5 से 7 बजे के बीच में 6 फरवरी के दिन, जहां पर खुद रोमन सैनी, आईएएस सौम्या पांडे, मधुकर कोटावे जैसे बड़े बड़े दिग्गज आपको आकर गाइड करेंगे किस तरीके से आपको अपनी तैयारी करना है। इसलिए इतना ही नहीं दोस्तों, और Unacademy के सब्सक्रिप्शन और इन चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे वीडियो के एंड में, आप वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अब दोस्तों बात करते हैं इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का ये केस क्या है। देखो अंगारा ब्लॉक जो रांची के अंदर यहाँ देखने को मिलता है। अब रांची मैंने शब्द यूज किया ना तो आपको ज्योग्राफी के अंदर याद आना चाहिए कि रांची का पठार भी तो है जो कि छोटा नागपुर पठार का ही भाग है। ऐसी कंडीशन में रांची जो एक रीजन है वो काफी रिसोर्स रिच रीजन है, यहाँ पर माइनिंग वाइनिंग होती है। अंगारा ब्लॉक भी एक ऐसा ही रीजन है जहां पर माइनिंग होती है और यहाँ पे होती है स्टोन माइनिंग, मतलब क्या कि पहाड़ को खोद कर उसके अंदर से पत्थर निकाले जाते हैं, पत्थर की चिप निकाली जाती है और उन पत्थर की चिपों को मार्केट के अंदर बेचा जाता है। इसी बीच में कई सारे और रिसोर्सेज भी एक्सट्रैक्ट होते हैं, कोयला वगैरह भी मिलता है और उन कोयले को भी मार्केट के अंदर बेचा जाता है। यानी कि जिस व्यक्ति के पास में यहाँ जमीन है वो मालामाल है, क्योंकि उसके नाम पे तो पूरी माइंस है ना। अब सरकार जो है वो इन जमीनों को अलॉट वगैरह करती है। Hemant Soren के ऊपर ये इल्जाम है कि इस रीजन के अंदर उन्होंने जमीन अपने खुद के नाम कर ली, ये इल्जाम लगा है और ये पूरा लैंड स्कैम है जिसके अंदर एक आईएएस ऑफिसर छवि रंजन और भी कई सारे लोग गिरफ्तार हुए हैं। Hemant Soren को बार-बार बुलाया गया था एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट द्वारा, उन्हें तीन बार समन किया गया था, कई बार नोटिस भेजा गया था कि आपको आना है। हालांकि Hemant Soren इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के पास गए नहीं, जिसके बाद इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट Hemant Soren के पास आ गई, जिसके बाद ये सारे डेवलपमेंट जो है वो हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं। अब बात आती है कि झारखंड का अगला मुख्यमंत्री होगा कौन। ऐसी कंडीशन में झारखंड की थोड़ी सी पॉलिटिक्स समझने का प्रयास करना। यहां पर झारखंड के अंदर Hemant Soren जो है वो झारखंड मुक्ति मोर्चा के लीडर है। वहीं बीजेपी सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है, थर्ड लार्जेस्ट है Indian National Congress. Total number of seat जो है वो 81 है, पर इस बार जो सीट हाईएस्ट मिली वो 33, किसको? झारखंड मुक्ति मोर्चा को। पर सरकार बनाने के लिए 41 सीट चाहिए थी। ऐसी कंडीशन में एक तरफा सरकार किसी की नहीं बन रही थी, तो कोलिजन बनाना पड़ा। कोलिजन बना झारखंड मुक्ति मोर्चा और इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसके साथ में Rashtriya Janata Dal, National Congress Party, Communist Party of India, ML, इन सब ने मिलके महागठबंधन बनाया और उसके बाद इन्होंने अपनी सरकार बनाई। इनकी सरकार बनी, कोलिजन की सरकार बनी। ये जो कोलिजन की सरकार बनी इसमें मुख्यमंत्री चुना गया Hemant Soren को। पर जब Hemant Soren अरेस्ट हो रहे हैं, ऐसी कंडीशन में दो साल से ज्यादा की अगर सजा सुनाई जाती है तब इनको रेजिग्नेशन देना होता है, अदरवाइज नहीं।
पर इन्होंने पहले ही अपना रेजिग्नेशन दे दिया। नहीं तो कई सारे मुख्यमंत्री ऐसे भी करते हैं, जेल से अपना कार्यकाल चलाते हैं मुख्यमंत्री। इन्होंने ऐसा नहीं किया, इन्होंने क्या किया, अपना रेजिग्नेशन दे दिया और अपनी पॉलिटिकल पार्टी को एक नया नाम दिया मुख्यमंत्री के लिए, जो इन्हीं के लॉयलिस्ट हैं, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर रह चुके हैं Champai Soren, जो अब नए मुख्यमंत्री के रूप में झारखंड के अंदर शपथ लेंगे। तो ये पूरा डेवलपमेंट हम लोगों को झारखंड के अंदर अभी देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के ऊपर कि क्या है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, इसकी पावर्स क्या है। तो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट एक मल्टी डिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू में आती है और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू खुद मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है। याद रखना, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट कोई स्टेचुटरी बॉडी नहीं है। शुरुआत के अंदर फेमा एक्ट के तहत 1956 के अंदर इसे इन्फोर्समेंट यूनिट के रूप में बनाया गया था। 1957 में इसका नाम चेंज करके इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट कर दिया गया और यही इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट 1960 में डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंदर डाल दी गई। ये जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है ये prevention of money laundering act के तहत अपनी पावर को गैदर करती है। इसकी सारी पावर इस कानून से आती है। हालांकि ये बॉडी इस कानून से नहीं बनी, इस कारण से मैं कह रहा हूं कि ये स्टेचुटरी बॉडी नहीं है, ठीक है। अब Delhi के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। इसके अलावा चार अलग रीजनल ऑफिसेस हैं जो कि मुंबई, चेन्नई, चंडीगढ़, कोलकाता में हम लोगों को देखने को मिलते हैं। इसके अलावा सब जोनल ऑफिस वगैरह उन सबको याद रखने की जरूरत है नहीं। आईएएस, आईपीएस, आईआरएस ये सारे ऑफिसर्स जो हैं वो चुने जाते हैं, वो टॉप हेड के रूप में यहाँ पर बैठते हैं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के अंदर और भी कई सारे लोग होते हैं जो एसएससी से सिलेक्ट होके जाते हैं। अब ये जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट होती है इसके अंदर सबसे मेन आदमी होता है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का डायरेक्टर, जिसका टेन्योर होता है दो साल का, और एक एक साल करके सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो इसे एक्सटेंड कर सकती है, जो एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी का इशू है। इसके वजह से इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहती है। इसी कारण से आप रिसेंटली देखोगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि जो रूलिंग पार्टी है उसके अलावा जितने भी अपोजिशन के लीडर हैं उनके ऊपर छापामारी करती हुई अभी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट आपको देखने को मिलेगी, जिसे एक्सपर्ट कई बार फेडरल इशू भी कहते हैं और पॉलिटिकल इशू भी क्रिएट करते हुए दिखाई देते हैं। तो ये चीजें हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है। I hope आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ रिटर्न कमेंट करना। UPSC सीएसई की तैयारी करना, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है तो दोस्तों Unacademy ने अपने ऑफलाइन सेंटर खोल दिए हैं Delhi के करोलबाग, मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर, जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोगों को पढ़ाएंगे। आपको कंप्लीट कंटेंट दिया जाएगा, टेस्ट सीरीज दी जाएगी, पूरी तैयारी आपकी Unacademy कराएगा। अब आप कहोगे कि सर ठीक है Unacademy कराएगा हमारी तैयारी, पर किन चीज़ों की? तो प्रीलिम्स से लेके इंटरव्यू की अगर आपको तैयारी करना है तो आपके लिए फाउंडेशन सक्सेस प्रोग्राम है। अगर आप केवल प्रीलिम्स की तैयारी करना चाहते हो तो सी सेट का क्रैश कोर्स और प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स है। अगर आप केवल मेंस की तैयारी करना चाहते हो तो मेंस गाइडेंस प्रोग्राम है, साथ में मेंस का कोर्स भी अवेलेबल है। ये सब ऑफलाइन है। अब आप कहोगे सर ऑफलाइन है तो कैसे इनरोल करें या फिर कैसे अपने आप को इस कोर्स से जोड़ें या फिर इसकी पूरी डिटेल हमको कैसे पता लगे कैसा शेड्यूल होगा, क्या होगा, टेस्ट कैसी मिलेंगी, उन सारी चीज़ों को अगर आपको डिटेल में जानना है तो नीचे कमेंट के अंदर एक सबसे पहला pathfinder नाम से कमेंट होगा, उसके अंदर एक लिंक होगी, उस लिंक को टच करना, आपके सामने एक पूरा फॉर्मेट आ जाएगा। उस फॉर्मेट में आपको तीन अलग अलग पार्ट मिलेंगे। सबसे पहले नाम डालना है, फिर नंबर डालना है, तीसरे के अंदर एजुकेटर के नाम में शुभेंद्र या एस आर सी टेन लिखा होगा, उसे डाल देना, जिसके बाद हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी और आपको कंप्लीट गाइडेंस देगी। इस फॉर्म को फिल करने के बाद में आपको पांच बड़े फायदे होंगे। पहला तो आपको वन ऑन वन गाइडेंस दे दी जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट। दूसरा कि इस लेक्चर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी, साथ में मंथली current affairs की आपको मैगजीन मिल जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके अलावा आपको कंप्लीट तैयारी कराएगी हमारी टीम। इसके साथ में आप लोग जब भी Unacademy में जाओगे, Unacademy का सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपको चालीस प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिलेगा। ऐसी कंडीशन में बिल्कुल से उस लिंक को टच करके उसे फिल आउट करना मत भूलना। इसके अलावा अगर आपको हमारा सेंटर देखना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।